दोस्तों, janmashtami के दिन अगर आप मोर पंख के कुछ उपाय करते हैं तो आप जीवन के प्रत्येक सुख को प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण जी को मोर पंख अत्यधिक प्रिय हैं। इसलिए janmashtami के दिन मोर पंख को अधिक महत्व दिया जाता है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए janmashtami के दिन अनेकों उपाय किए जाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सिर्फ एक मोर पंख से ही आप अपनी सभी परेशानियों से मुक्ति पा सकते हैं? तो आइए इस वीडियो के माध्यम से हम जानते हैं janmashtami के दिन मोर पंख से किए जाने वाले उपायों के बारे में। दोस्तों, अगर आपकी आर्थिक स्थिति खराब है तो आप janmashtami के दिन श्री कृष्ण जी के मंदिर जाएं और एक मोर पंख को भगवान श्री कृष्ण जी के मुकुट पर स्थापित कराएं। इसके बाद आप 40 दिनों तक भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी जी की विधिवत पूजा अर्चना करें। इसके बाद आप उस मोरपंख को अपने घर में लाकर तिजोरी में रख लें। इससे आपको धन लाभ होगा और आपके घर में बरकत होनी शुरू हो जाएगी। और अगर आपको आपके शत्रु अत्यधिक परेशान करते हैं तो आप janmashtami के दिन एक मोर पंख पर अपने शत्रु का नाम लिखकर भगवान श्री कृष्ण जी के मंदिर में रात भर रख दें और अगले दिन बहते हुए पानी में उसे प्रवाहित कर दें। लेकिन ध्यान रखें कि आप इसके बारे में किसी को ना बताएं, इससे आपको जल्द ही लाभ मिलेगा। दोस्तों, अगर आपकी कुंडली में किसी भी प्रकार का ग्रह दोष है तो आप janmashtami के दिन एक मोरपंख को अपने तकिए के सिराने रखकर सो जाएं और अगले दिन सुबह भगवान श्री कृष्ण जी के मंदिर जाकर उनके चरणों में उस मोरपंख को चढ़ा दें। ऐसा करने से आपके सभी प्रकार के ग्रह दोष समाप्त हो जाएंगे। और अगर आपकी किस्मत आपका साथ नहीं देती और आपका भाग्य कमजोर है तो आप janmashtami के दिन मोर पंख के 11 पंखों से एक पंखा बना लें और उसे अपने घर के पश्चिम की दीवार पर लगा लें और रोज उससे अपने ऊपर हवा करें। ऐसा करने से आपकी सारी नकारात्मकता दूर हो जाएगी और आपकी किस्मत आपका साथ देने लगेगी। दोस्तों, अगर आपके घर में अत्यधिक कलह रहता है और आपके घर में निगेटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो आप janmashtami के दिन अपने मुख्य द्वार पर 3 मोरपंख लगा दें।
ऐसा करने से आपके घर की निगेटिविटी दूर हो जाएगी और घर में सुख, शांति और बरकत बनी रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी ज़रूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।